नमस्कार, राधे राधे, हर महादेव, मैं आपका आचार्य देव। काफ़ी हमारे सब्सक्राइबरों ने कहा कि तुला आपका भविष्य बदलने वाला है, इस पे आप क्या कहते हैं? लोग अच्छे अच्छे थंबनेल लगा रहे हैं कि तुला का भविष्य बदल जाएगा, तो क्या ज्योतिष शास्त्र कहता है? अगस्त से लेके दिसंबर तक क्या क्या परिवर्तन आ रहे हैं, तो एक मोटा सा खाका आपको मैं यहाँ पे प्रस्तुत कर दे रहा हूँ। तुला, तुला का मतलब संतुलन बनाने वाले। तुला वास्तव में शुक्र की दूसरी और सबसे खूबसूरत राशि है, जिसका काम है संतुलन बनाना। लेकिन आपके राशि पे स्वाति नक्षत्र चलता है। देखिए, थंबनेल लगा के और अच्छा सा अट्रैक्शन बनाना अच्छा लगता है, लेकिन सच्चाई क्या है? स्वाति नक्षत्र आपके साथ है, मिडिल में स्वाति है, कटिंग तो होती है, दबाव तो झेलना पड़ता है, प्रेशर तो झेलना पड़ता है दोस्त। जितना आसान ज़िंदगी दिखती है उतनी आसान होती नहीं। रीज़न रीज़न ये है कि राहु आपकी कुंडली में यत्र तत्र सर्वत्र है। राहु आपके लगन में है, राहु आपके पंचम भाव में है, राहु नवम भाव में, तो भाग्योदय में परेशानी, कुटुंब परिवार से परेशानी और आप अपने आप से परेशान। ये तीन बेसिक चीज़ें। अगर आपकी कुंडली में राहु बहुत अच्छे हुए, राहु आपकी कुंडली में मान लीजिए उच्च के हो गए, राहु आपके लगन में है, राहु आपके पंचम भाव में है, तब तो स्थिति स्थितियाँ कंट्रोल में रहेंगी, क्योंकि आप पूरे राहु से आच्छादित हैं। इस पॉइंट को जरूर समझिएगा। ज्योतिष दरअसल राशि ग्रहों का विषय नहीं है, ज्योतिष नक्षत्रों का विषय है। और वर्तमान में परेशानी यह है कि हमारे ज़्यादातर शास्त्रकार नक्षत्र को भूल चुके हैं। शास्त्रकार नहीं, सॉरी, जो ज्योतिषी हैं उस नक्षत्रों तक कौन जाए, तो नक्षत्र आधार स्तंभ है, इसलिए नक्षत्रों को समझिए। और हमारा चैनल नक्षत्रों पर आधारित है, तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करिए, पहला काम करिए। फिर हम आपके राशि पे आते हैं। तुला मतलब संतुलन, संतुलन आप भी बना के रखिए, हम भी बना के रखेंगे। तो दिसंबर से अगस्त से लेकर दिसंबर तक क्या क्या परिवर्तन आ रहे हैं, अभी देखिए आपको सुनने में मिलेगा गुरु का परिवर्तन होते ही आप हो जाएंगे बल्ले बल्ले। गुरु वक्री हो रहे हैं, गुरु का वक्री आपको माला माल कर देगा, ठीक है ना। शनि का जो परिवर्तन होगा माला माल कर देगा। तो माला माल जैसा कोई चीज़ नहीं होता, ठीक है ना। इस दुनिया में माला माल जैसा कुछ नहीं होता। टू द पॉइंट चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। अभी थोड़ा सा प्रभाव ये पड़ रहा है कि आने वाले समय में थोड़ा नहीं काफ़ी प्रभाव पड़ेगा। जब राहु और केतु का परिवर्तन होगा ना तो बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। राहु केतु का परिवर्तन बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। राहु आपके सप्तम भाव से उतर के चले जाएंगे आपके कुंडली में षष्ठम भाव में, तो वहाँ पे पारिवारिक परेशानियों से आपको मुक्ति मिलेगी। जो घर में रोज चिक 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 चल रही है ना, दाम्पत्य जीवन बहुत बिगड़ गया है, कोर्ट तक पहुंच गया है, कोर्ट में पहुंच गया है, कोर्ट तक जाने की तैयारी कर रहा है, वो सारी चीज़ों से आपको आने वाले समय में मुक्ति मिल रही है।
यहाँ पे राहु महाराज अगस्त इंड में, अगस्त इंड में ही चले जाएँगे मेष नवांश में। तो मैं अभी भरणी नवांश में चल रहे हैं, तो भरणी नवांश क्या है आपकी कुंडली में अष्टम भाव के कारकत्व को लेकर चलता है। मेष नवांश सप्तम भाव के कारकत्व को लेकर चलेगा, अतः यहाँ से आपका व्यापार गतिमान होगा। आपके मैरिज लाइफ में जो प्रॉब्लम आ रही थी उस प्रॉब्लम को कहीं ना कहीं सॉर्ट आउट करते हुए आप आगे बढ़ेंगे, समस्या का समाधान मिलेगा, समस्या का समाधान आपको मिलेगा ही मिलेगा। लगन में आपके जो केतु महाराज हैं वो जब परिवर्तन कर रहे हैं तो आपके मान सम्मान की वृद्धि कर रहे हैं, ठीक है ना। धनात्मक दृष्टिकोण से आगे ले जाएँगे, धन की जो संभावनाएँ थी उनको तलाश के देंगे। तो राहु केतु संबंधों को जहाँ ठीक कर रहे हैं धनात्मक स्थिति ठीक कर रहे हैं। गुरु महाराज अभी तुला नवांश में गए हैं और गुरु महाराज वक्री भी हो रहे हैं, ठीक है ना। गुरु महाराज वक्री हो जाएँगे, चार सितंबर को वक्री अवस्था में रहेंगे, इकतीस दिसंबर को मार्गी होंगे 108 दिन के लिए। कितने दिन के लिए? 108 दिन के लिए। तो आपके घर में कोई आया है, वो परेशान कर रहा है, ठीक है ना। आपके सप्तम भाव में गुरु क्या है, खष्टेश हैं, तो सप्तम भाव में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे, व्यापार में परेशानी, दाम्पत्य जीवन में परेशानी, कोई ना कोई एक्स्ट्रा व्यक्ति वहां पहुंच के नुक्ताचीनी कर रहा है, कमियां निकाल रहा है, परेशानी दे रहा है। अब जब ये वक्री हो जाएंगी तो इस तरह की परेशानियां आनी खत्म हो जाएंगी, मतलब व्यापार में आप गतिमान होंगे। दूसरा, यहाँ पे गुरु चंडाल दोष जो था वो अक्टूबर एंड मतलब फर्स्ट नवंबर को टूट जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो चांडाल चांडाल दोष एक्चुअली टूट ही चुका है, लेकिन दोनों ग्रहों की युतियां जो है ना, देखिए अगर आप के साथ कोई ऐसा दोस्त बैठा है जो शराब पीता था, शराब पीना छोड़ दिया है, लेकिन आपके साथ चलता है तो समाज तो आपको कहेगा यार शराब शराबी के साथ चलते हो, शराब तो पीते होगे, कभी ना कभी तो एक पैग लगाते होगे। यही स्थिति इस समय गुरु राहु के साथ चल रही है। तो यहाँ पे गुरु चंडाल दोष पूर्णतया खत्म हो जाएगा, एक ये फायदा होगा। कब से फायदा, कब से हो रहा है? फायदा 28 अगस्त के बाद होगा, एक अगस्त से नहीं हो रहा है, 28 अगस्त के बाद, क्योंकि राहु मेष नवांश में जा रहे हैं और मेष नवांश आपका व्यापार का नवांश है। ये मेष नवांश कहाँ मिलेगा? अश्विनी नक्षत्र के प्रथम चरण में जा रहे हैं, उसको बोलते हैं मेष नवांश। इतना डिटेल में वीडियो आपको अन्यत्र नहीं मिलेगा, इतना डिटेल में कोई बताएगा ही नहीं आपको, क्योंकि सबको अपने थंबनेल की चिंता है। तो इसलिए हमारे चैनल को आपको सपोर्ट करना अत्यंत आवश्यक है, ठीक। हमारे साथ रहिए। मेरी कोशिश यही है कि मैं अकेला ज्योतिष का काम ना करूं, आप स्वतः ज्योतिष करना सीख जाओ, ये मेरा उद्देश्य है। मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि मैं अकेला काम करूं। दूसरा, शनि महाराज अभी जो है वक्री ही है, वक्री है, बहुत अच्छा है कि शनि अभी आ, आपके कुंडली में पंचम भाव में ही वक्री हैं और पंचम भाव में वक्री होकर जो चतुर्थ भाव की प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट कर रहे हैं, मतलब भूमि, भवन, वाहन की परेशानी आपको दूर कर रहे हैं, ठीक। लेकिन कैसे दूर करेंगे, दूर कैसे करेंगे? जब तक इनको कोई बड़ा प्लेनेट सपोर्ट नहीं करेगा तब तक दूर नहीं कर पाएंगे, तब तक दूर नहीं कर पाएंगे। बड़ा प्लेनेट कब सपोर्ट कर रहा है? पहली बात तो राहु महाराज सपोर्ट करेंगे, ठीक है ना, 28 अगस्त से 2 माह के लिए। राहु छाया है, तो राहु जब तक मंगल का बल नहीं प्राप्त करेंगे सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। मंगल आपको अक्टूबर में बल प्रदान कर रहे हैं, अक्टूबर से लेके हम्म, पूरा 16 नवंबर तक, 16 नहीं 28 दिसंबर तक, अक्टूबर से लेके 28 दिसंबर तक मंगल पूर्णतः सपोर्ट करेंगे। तो वास्तव में आपकी कुंडली में जो शुभ समय स्टार्ट होने वाला है वो स्टार्ट होगा 28 अगस्त से। उसमें जो गति आएगी वो गति अक्टूबर में आ रही है, जब राहु केतु स्थान परिवर्तन करेंगे और मंगल आपके सपोर्ट में लगन में चले जाएंगे, व्यापार में गति आ जाएगी, बिजनेस में गति आ जाएगी, संबंधों में जो उतार चढ़ाव आ रहा था वो खत्म हो जाएगा। सबसे ज़्यादा आपकी स्थिति बेहतर तब होगी। देखिए एक और चीज़ है, आपके ऊपर से ढैया खत्म हो चुकी है, ढैया खत्म होने के बावजूद परेशान हो, उसके परेशानी का मेन कारण है कि ढैया खत्म होते ही गुरु राहु इकट्ठे हो गए, गुरु चंडाल दोष बन गया। तो गुरु चंडाल दोष जब तक रहेगा तो ये परेशानी रहेगी। और शनि अभी हो गए हैं वक्री, शनि जैसे मार्गी होंगे चीज़ों को ठीक करना शुरू करेंगे। तो धैर्य रखिएगा, साहस रखिएगा। परिस्थितियाँ कितनी भी विपरीत हैं, आपके निगेटिव जा रही हैं, अनुकूल नहीं जा रही हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे सकारात्मक लाभ होगा। अगस्त का 17 अगस्त के बाद ही सूर्य नारायण आपके लाभ के घर में चलेंगे, तो ये अच्छा फल देंगे। इसके बाद ये चले जाएंगे आपके विदेश के घर में, तो विदेश में आप काम अच्छा करना चाहते हैं, विदेश से लाभ लेना चाहते हैं, विदेश में वीज़ा प्राप्त करना चाहते हैं, तब भी आपको लाभ मिलेगा, ठीक। तो ये फिर 18 अक्टूबर को चले जाएंगे आप, 18 अक्टूबर को आपको लगन में आएंगे। तो सूर्य नारायण जब लगन में आते हैं ना तब भी अच्छा फल देते हैं, हर तरह से अच्छा फल देंगे। इसके बाद फिर आपके चले जाएंगे सेकंड हाउस में, सेकंड हाउस में आपके रह रहे हैं 16 दिसंबर तक। तो लाभ का स्वामी, लाभ का आपके कुंडली में स्वामी धन के घर में बेहतर है। तो सूर्य नारायण भी आपकी कुंडली में 17 अगस्त के बाद से बेहतर लाभ दे रहे हैं। तो पहले भाग की अपेक्षा जो द्वितीय भाग है तुला राशि के जातकों के लिए, वह भाग पहले भाग की अपेक्षा ज़्यादा बेहतर है। यहाँ से परिस्थितियाँ आपके अनुकूल आना शुरू हो जाएंगी। जो आपको ढैया उतर के लाभ नहीं दे पा रही है, वो ढैया अब आपको उतरती हुई ढैया है, उतरी हुई ढैया अब वो क्रिएट हो रही है, लाभ देना शुरू करेगी। ध्यातव्य रहे आपके बर्थ चार्ट में राहु बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह है।
आपको इस तरह किसी ने बताया नहीं होगा कि राहु बहुत इंपॉर्टेंट है। राहु सर्वाधिक, देखिए मिथुन लगन, कुंभ लगन, मिथुन राशि, कुंभ राशि और तुला राशि या तुला लगन, इन तीनों में अगर राहु आपके अच्छे हैं तो आप बल्ले बल्ले हैं, फिर दुनिया की कोई शक्ति आपको नहीं रोक सकती। राहु अगर खराब पोजीशन में आ गए तो बहुत प्रयास करने के बाद सफलता नहीं मिलेगी। पॉइंट को समझिए, ऐसा क्यों कहा जा रहा है? ऐसा इसलिए कहा जा रहा है कि आपकी जो लगन का बेस है ना, वो कौन सा है? वो स्वाति है। राशि का जो बेस है वो स्वाति है। स्वाति कटिंग कर देता है। राहु ठीक नहीं है तो चीज़ें मिलती हैं लेकिन आधा कट करके मिलती हैं, रिश्ते मिलते हैं लेकिन कट करके मिलते हैं, एजुकेशन मिलता है लेकिन कट करके मिलता है, भाग्योदय में परेशानी आती है। नवम भाव में राहु आर्द्रा के रूप में, पंचम भाव में राहु शतभिषा नक्षत्र के रूप में। तो परिवर्तन आ रहा है 28 अगस्त से और अक्टूबर के बाद डेफिनेटली परिवर्तन आएगा। तो खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमारे चैनल पे आप बने रहिए, स्वतः जुड़िए, मित्रों को जोड़िए। आने वाले समय में थोड़ा सा वक्त की भागा भागी है, मारा मारी चल रही है, मुझे उतना वक्त नहीं मिल रहा है। नहीं, ये चैनल खोला ही इसीलिए है कि यहाँ पे ज्योतिष का ए से लेकर जेड तक सारी चीज़ें, लेकिन ऐसा वक्त चल रहा है कि मुझे खुद भगा रहा है, कहीं रुकने ही नहीं दे रहा है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा जैसे स्थायित्व प्राप्त हुआ तो मैं पूरा प्रॉपर तरीके से चीज़ें यहाँ पे स्टार्ट करने वाला हूँ। तो आशा करता हूँ आप सहयोग बना के रखेंगे। राधे राधे।